हेलो दोस्तों, मेरा नाम है दानिश और आप देख रहे हैं टेक्नोलॉजी island. और इस वीडियो के अंदर हम अनबॉक्स करने वाले हैं maono की Podcasting Microphone Kit को। इसका जो कंडेंसर माइक है उसका नाम है AU-A04 और इसमें लिखा है प्रोफेशनल ऑडियो इनोवेशन। और यहाँ पर आपको पूरी किट मिलती है, सिर्फ माइक्रोफोन नहीं मिलता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी जो एमआरपी है वो छः हज़ार रुपये की है और इस टाइम ये अमेज़न पे छः हज़ार रुपये का ही बिक रहा है। लेकिन अभी ये सेल में मुझे काफ़ी ज़्यादा सस्ता पड़ गया था तो मैंने इसको मंगा लिया। लेकिन ये तकरीबन पाँच से छः हज़ार रुपये का चलता रहता है, मतलब पाँच हज़ार, चार हज़ार, मतलब थोड़ा अप एंड डाउन होता रहता है। लेकिन अभी इसका प्राइस छः हज़ार रुपये, तो आप मंगाना चाहते हैं तो मंगा सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पर आपको एक कार्ड मिलता है जिस पे कुछ डिटेल लिखी हुई है और एक क्यू आर कोड स्कैन हुआ हुआ है जो maono की साइट का है, तो इसको रखते हैं साइड में। यहाँ पर आपको यूज़र मैनुअल मिल जाती है जिसमें पूरा लिखा होता है कि ये माइक क्या है, कैसा है, क्या क्या इसके फंक्शंस हैं, तो इसको भी साइड में रखते हैं। यहाँ पर हमें एक Sponge Filter मिल जाता है जो हम माइक पे लगा सकते हैं, अभी लगा के देखेंगे, साइड में रखते हैं। यहाँ पर हमें मिलता है एक पॉप फिल्टर, जैसा आप देख सकते हैं ये एक पॉप फिल्टर है जिस पे हल्का सा maono का लोगो लगा हुआ है, तो इसको भी रखते हैं साइड में। और यहाँ पर हम इसको उठाते हैं। लेकिन एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि ये मैंने अमेज़ोन से मंगाया था और मुझे इसमें ज़रा सी भी पैकिंग नहीं दिखी है, मतलब टेप तक नहीं लगा था, मतलब कोई बंदा खोल सकता है इसको। वो तो सही बात है कि इसमें कोई भी चीज़ गायब नहीं है, कोई चीज़ ख़राब नहीं है, लेकिन फिर भी कोई खोल सकता था इसको। तो ये चीज़ मुझे अमेज़ोन की अच्छी नहीं लगी है कि ये पैक नहीं आया है। बाकी सारी चीज़ें देख लेते हैं कि आपको यहाँ पर एक यूएसबी बी केबल मिल जाती है जो आप प्रिंटर्स में यूज़ करते हैं, तो अच्छी खासी लंबी केबल है, तो इससे हम कनेक्ट करेंगे अपने पीसी से अपने माइक को। तो रखते हैं साइड में। यहाँ पर हमें ये पूरा स्टैंड मिलता है जिसको हम अभी सेटअप करेंगे, अभी साइड में रखते हैं। और यहाँ पर आपको ज़रा सा इसकी नमी बचाने के लिए बॉल्स मिलती हैं, तो इसको रखते हैं साइड में और इसको ज़रा निकालते हैं। अरे भाई निकल जा। तो ये है, ओह सॉरी, तो ये जो है वो आपका टेबल पे लगेगा, मतलब ये जो पूरी किट है वो इसी पे रुकेगी, ये आपकी टेबल पे लगेगा। कैसे लगेगा अभी हम बताएंगे उसको। ये है हमारा माइक का माउंट और यहाँ पर कुछ रखा हुआ है, वो यहाँ पर हमारी स्लीव्स रखी, मतलब यहाँ पर केबल टाई रखी हुई है, दो दो मिलती है ना, एक मिनट, हाँ ये आपको दो देखने को मिलती हैं। तो ये केबल टाई है कि अगर आपको केबल लगानी है, प्यार से छुपानी है, तो आप इस टाई के ज़रिए छुपा सकते हैं। तो ये है हमारा जो माउंट है, इसको आप देख सकते हैं, खोलेंगे तो ये बड़ा होता जाएगा, तो इसको रखते हैं साइड में। और फिर आती है हमारी मेन चीज़, किट तो चलो सब दूर की बात है। यहाँ पर आपको मिलता है maono का माइक, ये आप देख सकते हैं maono का माइक, maono का लोगो लगा हुआ है और सीरियसली बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। तो ये है इसकी Unboxing. अभी हम इसको सेटअप करते हैं और देखते हैं कि कैसे सेटअप होता है। पूरी चीज़ हम पूरी किट बनाते हैं और उसके बाद हम इसकी ऑडियो सैंपल लेंगे। यहाँ पर अब ये लगाएंगे हम, ये कैसे लगेगा, ये सिंपल सा है, इसको हम खोलेंगे, देखिए ये खुलता चला जाएगा, खुलता चला जाएगा, खुलता चला जाएगा, भाई पूरा खुल जा।
इतना खुलेगा, बस सीधी बात है। और इसको आप देख सकते हैं कि यहाँ पर भी एक स्क्रू लगा हुआ है, तो इसको भी पहले हम पूरा खोलेंगे और इसको थोड़ी देर के लिए ज़रा हम बंद करते हैं ताकि आपको मैं दिखा सकूँ सही से। तो आपको क्या करना है, इसको इसमें लगाना है, थोड़ा स्क्रू निकाल के, और ये लग गया है, देख रहे हैं। और इसको फिर हमें टाइट कर देना है बिल्कुल, ये हमने टाइट कर दिया, ठीक है। अब आप देख सकते हैं ये टाइट हो चुका है। ये अभी हम टेबल के नीचे लगाएंगे, लेकिन पहले हम पूरा बना लेते हैं इसको। उसके बाद क्या करेंगे कि ये जो है, ये हिस्सा जो आप देख रहे हैं, तो इसको हम इसमें लगाएंगे, ठीक है। तो ये रहा माउंट इसका माइक का, और इसको हम यहाँ पे लगाते हैं। इसको ज़रा घुमाएंगे हम थोड़ा सा, और अब हम इसको टाइट करेंगे। इसको हम यहाँ पे कर देते हैं और इसको यहाँ से हम टाइट कर सकते हैं। और ये हो गया हमारा, ये हो गया टाइट हमारा। तो ये हमारी पूरी किट बन चुकी है अब तक। अब हमें सिर्फ यहाँ पर माइक माउंट करना है, तो हम माइक का मुंह खोलते हैं और इसको हल्का सा माउंट कर देते हैं। तो ये हमारा माइक हो चुका है तैयार। दोस्तों, जो मेरी आप आम वीडियो में वॉइस सुनते हैं और अभी जो आप सुन रहे हैं वो अभी बोया के माइक से रिकॉर्ड हो रही है, जो लेवियर माइक है इसी से रिकॉर्ड होती है और हमेशा मैंने इसी से रिकॉर्ड करी है। लेकिन अब हम इससे रिकॉर्ड करेंगे, ये जो हमारा माइक है माउनो का, इससे हम रिकॉर्ड करेंगे। और अभी मैं कोई भी इसके ऊपर फ़िल्टर नहीं लगा रहा हूँ, ना Sponge Filter ना पॉप फिल्टर, ये बिल्कुल अभी नेकेड है। तो इस टाइम इसको हम देखेंगे कि कैसी आवाज़ रिकॉर्ड कर रहा है। तो अभी के लिए इस माइक से आवाज़ आ रही है, लेकिन अब हम इस पे शिफ्ट होने वाले हैं। तो थ्री टू वन। तो अब जो आपको आवाज़ आ रही है वो आपको आ रही है इस maono के माइक से। और मैं सीरियसली बता रहा हूँ, मैंने आवाज़ में कोई चेंज नहीं करा है अभी तक। यहाँ पर ये जो ऑडेसिटी पे चल रही है, मैंने थोड़ी सी भी सेटिंग चेंज नहीं करी है। बस इसकी जो वॉल्यूम है उसको मैंने थोड़ा लो करके रखा है, क्योंकि अभी अगर मैंने फुल वॉल्यूम कर दी तो इतनी तेज़ आवाज़ आएगी कि आप सुन नहीं पाएंगे। लेकिन अगर मैं पीछे जाता हूँ, फॉर एग्जांपल मैं पीछे चला जाता हूँ, तो मैं इसकी वॉल्यूम अगर बढ़ाता हूँ, यहाँ पर मैं आप देखिए मैं इसकी वॉल्यूम बढ़ा रहा हूँ, तो पीछे से भी ये आवाज़ अच्छी खासी रिकॉर्ड कर रहा है, कर रहा है, ठीक है। तो लेकिन अगर मैं पास आऊँगा तो मुझे हल्की आवाज़ करनी पड़ेगी, क्योंकि वॉल्यूम बहुत तेज़ होगी। और अभी भी मैंने कोई सेटिंग्स नहीं करी है इसके अंदर, बस मैं इसकी वॉल्यूम हल्की और तेज़ कर रहा हूँ, बाद में अपने हिसाब से मैं इसकी सेटिंग्स कर लूँगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी मैं वॉल्यूम थोड़ी नीचे कर देता हूँ ताकि आपको सही आवाज़ आए, क्योंकि फिर आपको सही आवाज़ आएगी नहीं। तो यहाँ पर ये आ गया। अब हम इसको जज करेंगे, इसको नेकेड करेंगे, फिर उसको Sponge Filter के साथ करेंगे और उसको फिर हम पॉप फिल्टर के साथ करेंगे, फिर देखेंगे हमारी आवाज़ में कितना फ़र्क आता है। दोस्तों अभी जो वॉल्यूम है माइक की वो अभी सिर्फ फोर्टी परसेंट पर है, जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पर। और यहाँ पर मैं इसके बिल्कुल करीब आके बोल रहा हूँ और इसके ऊपर कोई भी फ़िल्टर नहीं लगा है, तो आप यहाँ पर साउंड देख सकते हैं। अब अगली साउंड हम करते हैं इसके ऊपर Sponge Filter लगा के, तो Sponge Filter लगा के देखते हैं। ये है हमारा Sponge Filter और हम इसको लगा के देखते हैं। वॉल्यूम उतनी ही रहेगी जितनी है, ठीक है, मैं बढ़ाने वाला नहीं हूँ वॉल्यूम।
तो इसको लगाते हैं। तो दोस्तों इसने कपड़े पहन लिए हैं जैसा आप देख सकते हैं, और अब आप देख सकते हैं कि इसकी साउंड में कैसा फ़र्क आया। आप खुद देख सकते हैं, मैं कोई भी अभी जज नहीं कर रहा हूँ, मैंने अभी तक इसके ऑडियो सैंपल सुने तक नहीं है, तो अभी आप ही जज कर सकते हैं, मैं इसको जज भी नहीं कर सकता। मैंने सिर्फ इसको 40% वॉल्यूम पे करा है विदाउट एनी सेटिंग, मतलब कोई सेटिंग नहीं करी, और ना मैं इसका नॉइस रिडक्शन करने वाला हूँ, मतलब बिल्कुल रॉ फाइल आपको देखने को मिलने वाली है। मैं एक परसेंट की भी ऑडियो से छेड़छाड़ नहीं कर रहा हूँ। मैंने इसको सीधा प्लग करा है और मैं प्ले करके देख रहा हूँ। दूसरी मैंने कोई चीज़ इसके अंदर नहीं करी है, मुझे खुद नहीं पता ये कैसा होगा। तो आपने अब देख लिया है कि कैसे ये कपड़ों के साथ होगा, लेकिन अब हम इसको एक और कपड़ा पहनाएंगे जिसका नाम है पॉप फिल्टर, और फिर देखेंगे उसको कैसे मैनेज करता है, और उसके बाद आप देखना वॉल्यूम 40% पर ही रहेगी इसकी। तो ये रहा हमारा पॉप फिल्टर, अब हम इसको ज़रा लगाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने इसका पॉप फिल्टर लगा दिया है जैसा आप देख सकते हैं, और अब जो आपको आवाज़ आ रही होगी वो पॉप फिल्टर के साथ आ रही है, ठीक है। तो अब एक फ़िल्टर ये लग चुका है, एक फ़िल्टर ये लग चुका है, और आप खुद देख सकते हैं, और वॉल्यूम सीधा 40% पर है। मैं आपको दिखा देता हूँ कि तेज़ वॉल्यूम करने से क्या होगा, क्योंकि अभी कोई सेटिंग करी नहीं है। तो तेज़ वॉल्यूम, अगर आपके मोबाइल की वॉल्यूम ज़्यादा है तो कम कर देना, क्योंकि आपके शायद कान फटने वाले हैं। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने इसकी वॉल्यूम को बढ़ा दिया है। बहुत ही ज़्यादा नॉइज़ आपको देखने को मिलेगी क्योंकि कुछ सेटिंग नहीं करी है। लेकिन ये कब काम आएगी, जब आप पीछे चले जाते हो, मतलब आपका माइक आपसे दूर है और आप थोड़े दूर होके बोलना चाहते हो, आप वीडियो में अपना माइक नहीं दिखाना चाहते, तो आप इसको थोड़ा नीचे करके वॉल्यूम फुल करके पीछे भी जा सकते हैं, जिससे जो आवाज़ है आपकी फटे नहीं, ठीक है। आप वॉल्यूम ज़्यादा कर सकते हैं। लेकिन अगर आप पॉडकास्टिंग करना चाहते हैं और या ऐसे वीडियोस बनाना चाहते हैं तो भाई करीब आके ही बोलना और वॉल्यूम कम ही रखना, वरना आवाज़ ना फटी फटी लगेगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि वॉल्यूम के साथ थोड़ी सी छेड़छाड़ आप कर सकते हैं। तो ये थे तीन सैंपल, अभी कोई चेंज नहीं आया इसके अंदर, मतलब मैंने खुद नहीं सुनी है भाई कि इसकी वॉल्यूम कैसी है। देखेंगे, ये कोई रिव्यू नहीं है, फर्स्ट इंप्रेशन थे। रिव्यू मैं लाऊंगा इसको बिल्कुल यूज़ करने के बाद, इसको जब हम पूरा निचोड़ देंगे ना, बिल्कुल यूज़ करेंगे, हर एक सेटिंग देखेंगे, फिर हम देखेंगे कि इसकी रिकॉर्डिंग वॉइस कैसी होती है, सबसे बेस्ट सेटिंग क्या होती है, वो भी बताऊंगा रिव्यू के अंदर। लेकिन अभी के लिए इतना काफ़ी है, मतलब ये तो फर्स्ट इंप्रेशन थे, मैंने खुद नहीं, नहीं मुझे खुद नहीं पता कि ये कैसे रिकॉर्ड कर रहा है। ये नहीं हो कि मैं एडिटिंग करने बैठूँ और मेरे कान खुद ख़राब हो जाए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कोई भी सवाल हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और सीरियसली ये बिल्कुल रॉ है, बिल्कुल भी मैंने थोड़ी सी भी छेड़छाड़ नहीं करी। अगर आप सोच रहे हो कि मैंने इसकी वॉइस से थोड़ी सी भी छेड़छाड़ करी हो, बिल्कुल भी नहीं यार, बिल्कुल रॉ ऑडियो है। मतलब ये बोया का जो माइक है इससे मैंने थोड़ी छेड़छाड़ करी होगी क्योंकि इसकी जो थोड़ी नॉइस लेवल है थोड़ा हाई हो जाता है, तो मैं इसको थोड़ी सेटिंग कर लेता हूँ। लेकिन ये अभी अनबॉक्स करा आपके सामने, सेटअप भी आपके सामने करा है, पूरा सब कुछ करा है, तो ये बिल्कुल रॉ ऑडियो होगी उसकी। और आप भी मुझे बताना और मैं भी चेक करूँगा जब मैं एडिटिंग करने बैठूँगा कि ये वीडियो कैसी है। तो दोस्तों फ़िलहाल के लिए इस video mai इतना ही। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कोई भी सवाल हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछना ना भूलिएगा। और मैं आपको बता दूं कि ये रिव्यू नहीं है, ठीक है, मैं इसका कोई रिव्यू नहीं दे रहा हूँ। रिव्यू आने वाले टाइम में मिलेगा, लमसम एक महीने बाद या दो महीने बाद रिव्यू मिलेगा जब इसको पूरा यूज़ कर लिया जाएगा। तो मैं मिलता हूँ आपको अगली video mai, तब तक के लिए spread peace, love and happiness.